Hey guys, welcome to cookingkhabir। आज मैं आपको बहुत ही tasty paneer tikka gravy की रेसिपी बताने जा रही हूँ। इसी वीडियो में आपको बहुत ही tasty और इजी तरीके से कम इंग्रेडिएंट्स को यूज़ करके paneer tikka बनाना बताऊंगी और साथ ही में उसको अगर आप ग्रेवी संग भी सर्व करना चाहते हो तो उसे आप कैसे कर सकते हैं वो भी बताऊंगी। सारी चीज़ें बहुत ही कम इंग्रेडिएंट को यूज़ करके बनाई हुई हैं। तो चलें फिर वीडियो शुरू करते हैं। अगर आपको वीडियो और रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ इसको लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो paneer tikka gravy बनाने के लिए आपने लेना है एक बड़ा बोल। इसमें मैं डाल रही हूँ एक कप दही। दही को जो है मलमल के कपड़े में बांध कर आधे घंटे के लिए टांग दिया था। इससे क्या हुआ कि इसका जो पानी था ना वो बिल्कुल निकल गया और हमें एकदम सूखी दही यूज़ करनी, ठीक है। अब साथ ही में मैं इसके अंदर डाल रही हूँ दो बड़ा चम्मच रेड चटनी। इस चटनी को बनाने का तरीका मैंने पहले आपके साथ शेयर किया हुआ है, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप वहाँ से जाके इसकी रेसिपी देख सकते हैं, ठीक है। और साथ ही में मैं यहाँ पर डाल रही हूँ एक छोटा चम्मच नींबू का रस और एक छोटा चम्मच है अदरक लहसुन का पेस्ट। अब ड्राई मसाले इसके अंदर डालना है तो उसमें मैंने लिया हुआ है एक छोटा चम्मच है रेड चिली पाउडर, ये आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा ले सकते हैं। और डेढ़ छोटा चम्मच लिया हुआ है धनिया पाउडर, वन थर्ड टी स्पून है कुटी काली मिर्च, ठीक है। और एक छोटा चम्मच है ज़ीरा पाउडर, एक छोटा चम्मच है मोटी वाली सौंफ का पाउडर जिसको मैंने घर पर ही बनाया हुआ है। और हाफ़ टी स्पून लिया हुआ है गरम मसाला, इसकी भी रेसिपी आपके साथ शेयर किया हुआ है, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, वहाँ से जाके आप इसको देख सकते हैं। और स्वाद के अनुसार आपने नमक लेना है, यहाँ पर मैंने एक छोटा चम्मच लिया हुआ है और वन फोर्थ टी स्पून है भुनी हुई कसूरी मेथी, ठीक है। इन सारे ड्राई इंग्रेडिएंट को इसमें डालना है और अच्छे से इसको मिक्स कर देना है। और अब हमने लेना है दो बड़ा चम्मच सरसों का तेल, जिसको बहुत ही अच्छे से गर्म करके इस मैरिनेशन में डालना है, ठीक है। और इसको भी बहुत ही अच्छे से मिक्स करेंगे। और अब जो मैरिनेशन की कंसिस्टेंसी है और टेस्ट है वो बिल्कुल बदल चुका होगा और ये बहुत ही ज़्यादा tasty है। आप भी एक बार इस तरीके से मैरिनेशन बनाएं, I am sure आपको भी ये टेस्ट बहुत अच्छा लगने वाला है। और अब इसके अंदर हमने डाल देना है 500 ग्राम paneer, जिसको मैंने बड़े-बड़े क्यूब्स में कट किया हुआ था। और साथ ही में मैंने यहाँ पर डाला है क्यूब्स में कट करके प्याज, शिमला मिर्च और टमाटर। टमाटर की मैंने बीज जो है वो निकाल दिए, ठीक है, सिर्फ ऊपर की जो शीट होती है वो यूज़ किया हुआ है। अब इन सबको अच्छे से मिक्स कर देंगे। और स्मोकी फ्लेवर के लिए मैं यहाँ पर सिल्वर फॉइल की कटोरी बना के रख रही हूँ। अब इसके ऊपर हमने जलता हुआ कोयला डालना है और उसके ऊपर थोड़ी सी ही देसी घी डालेंगे और तुरंत ही इसको कवर करके पाँच से दस मिनट के लिए रख देंगे, ठीक है। पाँच मिनट के बाद आपने इसके कवर को हटा देना है और अपने हाथों से इसको बहुत ही अच्छे से वापस से मिक्स करें। जितनी भी हमने मैरिनेशन रेडी किया हुआ है वो हमने paneer और वेजीज़ के ऊपर अच्छे से लगा देनी है, ठीक है। और अब यहाँ पर मैंने लिया हुआ है स्क्यूअर। अब स्क्यूअर के अंदर हमने इन सारे वेजीज़ और paneer को इस मैरिनेशन में मिक्स करते हुए इसके अंदर इस तरीके से प्लेस कर देना है।
अब इस paneer tikka को रोस्ट करने के लिए सबसे इजी तरीका है कि आप गैस के ऊपर जाली रखें और उसके ऊपर कोयला रखें, ठीक है। और गैस को हाई फ्लेम करके हमने इसके ऊपर इस paneer tikka को रोस्ट करना है, ठीक है। अगर आपके पास कोयला नहीं है तो आप सिर्फ गैस पर भी इसको रोस्ट कर सकते हैं। और इस तरीके से हमने इस paneer tikka को राउंड राउंड टर्न करते हुए हर तरफ से अच्छे से सेकना है, जब तक कि इसके ऊपर ये इस तरीके का ब्लैक स्पॉट नहीं पड़ने लगे तब तक, ठीक है। बस पाँच से सात मिनट के अंदर ही ये paneer tikka बहुत ही अच्छे से रोस्ट हो जाएगा। अब आप चाहो तो इसको ऐसे ही सर्व कर सकते हो और चाहो तो इसको ग्रेवी में भी डाल के सर्व कर सकते हैं, उससे भी ये paneer tikka gravy बहुत ही ज़्यादा tasty लगेगी। तो चलें फिर अब मैं आपको बताती हूँ कि अगर आपने इसको ग्रेवी में सर्व करना हो तो आप इसकी ग्रेवी कैसे बनाएँ। तो सबसे पहले आपने कढ़ाई में डाल देना है वन थर्ड कप रिफाइंड ऑयल। इसको अच्छे से गर्म करें और फिर इसमें डाल दें फोर मीडियम साइज़ की प्याज जिसको फाइन चॉप्ड किया हुआ है, ठीक है। इसको हमने इसमें डालना है और अब आपने फ्लेम को करना है स्लो टू मीडियम और चलाते हुए आपने इस प्याज को बहुत ही अच्छे से फ्राई करना है जब तक कि इस तरीके से गोल्डन नहीं होने लगे तब तक, ठीक है। जैसे ही आपकी प्याज गोल्डन ब्राउन होने लगे वैसे ही आपने इसके अंदर डाल देना है दो छोटा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। इसको अच्छे से चलाना है और इसका कवर जो है ढक देना है, ठीक है। एक दो मिनट के लिए आपने इसको ढक करके स्लो टू मीडियम फ्लेम पर ही पकाना है। उसके बाद आपने कवर को हटाना है और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब हमने इसके अंदर ये ड्राई मसाले डालना है। तो ड्राई मसाले में आपने लेना है एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटा चम्मच है लाल मिर्च पाउडर, एक छोटा चम्मच नमक। इन दोनों को आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा ले सकते हैं। और आधा छोटा चम्मच लिया हुआ है यहाँ पे भुना ज़ीरा पाउडर और वन थर्ड टी स्पून मतलब आधे छोटे चम्मच से थोड़ा सा कम कुटी काली मिर्च और आधा छोटा चम्मच लिया हुआ है सौंफ का पाउडर। अब हमने इसको इसमें डालना है और अच्छे से चलाते हुए बिल्कुल स्लो फ्लेम पर यहाँ पर पकाना है, ठीक है। और साथ ही में आपने इसके अंदर डाल देना है एक मीडियम साइज़ का टमाटर जिसको फाइन चॉप्ड किया हुआ है और जो हमने पहले टमाटर का इस्तेमाल किया हुआ था उसमें से जो सीड निकली हुई थी वो भी हमने यहीं पर डाल देना है। और टमाटर को डालकर हमने इसमें अच्छे से मिक्स करना है और साथ ही में आपने इसके अंदर डाल देना है वन फोर्थ कप पानी, ठीक है। पानी डालकर इसको अच्छे से चलाएँ और कवर करके स्लो टू मीडियम फ्लेम पर दो चार मिनट के लिए पका लें ताकि मसाला जो है वो अच्छे से पक सके, ठीक है। अब चार पाँच मिनट के बाद आपने इसके कवर को हटाना है, उसको थोड़ा चला देंगे और अब हमने इसके अंदर डाल देना है ये मैरिनेशन जो अभी हमने paneer tikka के लिए रेडी किया हुआ था, उसमें से जो बची हुई मैरिनेशन है ना वो आपने इसके अंदर डाल देना है, ठीक है। और साथ ही में हम इसमें डालेंगे ढाई बड़ा चम्मच है टोमेटो प्यूरी। मैंने होम में टोमेटो प्यूरी का इस्तेमाल किया हुआ है, इसके भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप वहाँ से जाके इसको देख सकते हैं। और इसमें हमने थोड़ा सा पानी डालकर भी इसके अंदर डाल देना है और अब हम इसको चलाते हुए बहुत ही अच्छे से भूनेंगे जब तक कि इसमें से ऑयल सेपरेट नहीं हो जाए तब तक। और यहाँ पर देखिए आपको कश्मीरी लाल मिर्च या किसी भी एक्स्ट्रा फूड कलर की ज़रूरत नहीं है।
क्योंकि मैंने टोमेटो प्यूरी में ही चुकंदर का इस्तेमाल किया हुआ है, जिससे इसमें नेचुरली रेड कलर आ रहा है, जो कि बहुत ही ज़्यादा अच्छा दिख रहा है और टेस्ट भी बहुत बढ़िया है। बस फिर जब मसालों में से ऑयल इस तरीके से सेपरेट होने लगे, तब हमने इसके अंदर ये paneer tikka डाल देना है, जो अभी हमने रेडी किया हुआ है, ठीक है। और इसको हमने अच्छे से इस मसालों में मिक्स करना है। और अब यहाँ पर अब अगर आप चाहो तो इसको इसी तरीके से ड्राई भी सर्व किया जा सकता है और अगर आप चाहो तो इसके अंदर पानी भी ऐड कर सकते हो। मैंने थोड़ा पानी डाला हुआ है, अगर आपको और पतली ग्रेवी चाहिए तो आप इसमें और पानी भी ऐड कर सकते हैं, ठीक है। अब इस paneer tikka gravy को बहुत ही tasty फ्लेवर और खुशबूदार बनाने के लिए आपने एंड में इसमें डाल देना है वन फोर्थ टी स्पून गरम मसाला और वन फोर्थ टी स्पून है कसूरी मेथी, जिसको भून करके और मैश करके इसमें डाला हुआ है, ठीक है। बस आपने इसको अच्छे से मिक्स कर देना है और आपने कवर करके दो मिनट के लिए बिल्कुल स्लो फ्लेम पर पकाना है। दो मिनट के बाद आपने फ्लेम को ऑफ़ कर देना है। फिर उसके दो मिनट के बाद आपने इसके कवर को हटाना है, ठीक है। तो लीजिए बनके तैयार है बहुत ही tasty और इजी तरीके से बनने वाली paneer tikka gravy. ये बहुत ही tasty recipe है, आप भी एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और मुझे कमेंट करके बताएं कि आपको मेरी ये वीडियो और रेसिपी कैसी लगी।